Hello guys, good morning, welcome to my new blog. तो ज़िंदगी का सफ़र अब कहाँ मेरे को ले चलता है ये देखना है। हम घर से तो चले आए मुंबई बहुत तोक झोंक में कि चलेंगे वहाँ काम करेंगे, लेकिन फर्स्ट टाइम आए तो हम यहाँ पे, तो ये देख सकते हैं ये रूम है और यहाँ पे मेरा अब कपड़ा पैक कर लिए हैं हम इस बैग में और अब घर चल रहे हैं। कल ही आए थे हम, दो मतलब कि दो तीन दिन हुआ था यहाँ पे आए। यहाँ पे कपड़ा है और ये अंगोछा है, इसको रखेंगे कान पे, और ये स्वेटर है पहन लेंगे, ठंड का दिन है। और यहाँ पे ये सब बर्तन है। यहाँ पे दो तीन जने मेरे मतलब कि रहता है पहले से, वो सबको मतलब कि मेरे से थोड़ा प्रॉब्लम हो जा रहा है क्योंकि मैं मांस खाता नहीं हूँ, मैं शाकाहारी हूँ, शुद्ध हूँ, और वो सब मांस खाने वाला अंडा खाने वाला लोग है, तो वो सब इस बर्तन में खाता है। तो जब वो बनाने के लिए आज बोला तो उसको मालूम चल गया कि ये शाकाहारी है, तो उसे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो खुलकर नहीं बता रहा है, लेकिन उसे प्रॉब्लम मेरे से हो रहा है। तो मैं इस बात को लेकर मतलब कि इतना मैं दुखी नहीं हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, जो जे मतलब कि मैं नहीं खाता हूँ तो उसे प्रॉब्लम होगा ही, क्योंकि हम है इस रूम में तो, और वो मेरे वजह से नहीं बना पा रहा है तो दिक्कत होगा ही। तो यहाँ पे बर्तन वर्तन है। अब उसने बोला कि आपको ना होगा तो आप घर भी जा सकते हैं, चले जाइए ऐसे वैसे। तो हमने बोला ठीक है, कोई बात नहीं। तो हमने पैक कर लिया है और ये वचन ले लिया है अब ज़िंदगी में कभी भी मुंबई में अब बिना काम का, बिना सक्सेस का मतलब कि नहीं आऊँगा। आपकी सक्सेस किसी तरह लेना है, माता रानी का सहारा होना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे आए थे काम करने, तो यहाँ बगल में देख सकते हैं, यहाँ पे लेबर का काम था। यहाँ पे मतलब कि स्पॉट यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे यह काम होता है, रूम वूम बनता है तो उसमें ईंट गीटी बालू ऐसे वैसे बनता है, वो सब का काम था। वो भी मेरे को मालूम नहीं था, लेकिन आए तो पता चला, तो वो एडजस्ट होने वाला भी नहीं है। और ये तो सबसे पहले कि हम शाकाहारी हैं, ये सब मांस वगैरह वगैरह खाता है, तो हमें ये भी नहीं चलेगा। तो इस तरह से मेरे को लगातार कई बार शाकाहारी होने के वजह से मैं विश्वास मतलब कि निराश हो जाता हूँ, और मेरे घर वालों को लगेंगे, मेरे आस पड़ोस को लगेंगे कि ये जाता है दो दिन में घर से बाहर से घूम कर चला आता है, लेकिन प्रॉब्लम बता दे भाई, मेरे पास जितना पैसा है उसी पैसा में हम आते हैं जाते हैं, ना घर से पैसा मांगते हैं ना किसी से, इधर से उधर से किसी तरह से भी अपना एडजस्ट हम खुद ही करते हैं। बेरोज़गार का कितना हालत बुरा होता है वो मैं जान रहा हूँ, लेकिन हमें भी पूरा पूर्ण विश्वास है मुझे अनुमान है अपने ऊपर कि मैं एक दिन कुछ अच्छा करूँगा, बहुत अच्छा करूँगा। और मैं जिस काम से भाग रहा हूँ ना, ये काम मेरे को कभी नसीब ना होगा। ये काम भगवान करे नसीब ना हो, क्योंकि ये काम मेरे को करना ही नहीं है। क्योंकि ज़िंदगी अगर छोटे पे कटना शुरू कर दोगे ना तो एक आदमी का आदत बन जाता है और उस पे आदमी निर्भर हो जाता है और उसी पे ज़िंदगी काटते काटते उसका ज़िंदगी चलने लगता है। लेकिन हम ऐसे ऐसे काम से डायरेक्ट अपना रिश्ता नाता तोड़ रहे हैं, क्योंकि हम, हमें भरोसा है कि हम बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। और वो भी आज के पीरियड में दुनिया बहुत ही फास्ट है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि मेरे को यहाँ सक्सेस नहीं मिला तो मैं निराश होकर बैठ जाऊँ, वहाँ सक्सेस नहीं मिला तो मैं निराश होकर बैठ जाऊँ। मैं लास्ट दम तक कोशिश करूँगा और कोशिश ही नहीं बल्कि सक्सेस होना ही है मेरे को। अब कोई नहीं है मेरे रूम में, यहाँ से मैं चल रहा हूँ तो सोचा कि ये वीडियो बना लूँ, क्योंकि हम ही एक बेरोज़गार नहीं है बिहार से, हम बिहार से हैं। मेरे बिहार में कोई कंपनी नहीं है, कोई मतलब रोज़गार नहीं है और हम पढ़े लिखे लोग हैं, ग्रेजुएट हैं, फिर भी हमारे जैसा कितना पढ़ा है। और मेरा हाल का छोड़िए, मेरे से, मेरे जैसा कितना का हाल मतलब बुरा है, लेकिन इस पे हम टूटने वाले लोग में से नहीं है, हम इतना जल्द बिखरने वालों लोग में से नहीं है। हमारी मजबूती इतना है कि हम किसी भी न किसी सक्सेस को पकड़ करेंगे और हमारे जैसे जितने भी लोग हैं उसे मेहनत करना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी आप छोटे पे अगर शुरू कर दोगे चलना तो तुम्हारा वही ज़िंदगी का मतलब कि सक्सेस का रास्ता बंद हो जाता है। अगर एक रास्ता बंद हो जाए ज़िंदगी का तो दूसरा रास्ता ज़रूर मिलता है। अगर आप तुम कोशिश ही करना छोड़ दोगे, अगर तुम मान लो आप मैंने मेरे को आज सक्सेस नहीं मिला, मैं प्रॉब्लम में पड़ चुका हूँ, मैं ही जानता हूँ मेरे ऊपर क्या बीत रहा है, लेकिन इससे मैं घबराऊँगा नहीं। अभी क्या हुआ ना हुआ उससे कोई लेना देना नहीं है, ज़िंदगी में आगे चलते रहना जानना चाहिए बस इंसान को। और एक दिन ना एक दिन वो जिस लायक रहता है उस लायक तक, उस मकसद तक उसे ज़रूर मंजिल मिलता है। तो हम यहीं पे आए थे, यहीं रूम था, अब इसको दिखा दिए आप सबको। यहाँ पे मैंने अपना बैग रेडी कर लिया है और यहाँ पे अब इसे हम पहनेंगे और चलेंगे। तो अब आगे का वीडियो तो आपको हम नहीं दिखा सकते, क्योंकि मेरे ऊपर तो मतलब अब मैं खुद ही प्रॉब्लम में हूँ। और यहाँ से मेरे को तीन बस पकड़ के जाना है, उसके बाद पुणे जाना है, पुणे के बाद में फिर वहाँ से मतलब कि एक ट्रेन पकड़ के दूसरे जगह जाना है, वहाँ से डायरेक्ट मेरे को रक्सौल या मतलब पाटलिपुत्र का दानापुर का, सॉरी दानापुर का ट्रेन मिलेगा, जिसे पकड़कर बिहार चलेंगे। अब देखते हैं कैसा होता है, आगे क्या होता है। वीडियो को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत। सपोर्ट करें, शेयर करें।